हेलो एंड वेलकम तो माई चैनल क्यूपिट हिटन टालेंड आज इन मसालों को देख करके आपको लग रहा हुआ कि आज मैं आपके सामने ऐसे कौन सी डिश बनाने जारी हूं जिसमें इतने सारे मसाले लगने वाले येस आप लोग ने बिल्कुल सही गेस किया आज मैं वापस से आपके सामने एक अचार की रेसिपी लेकर के आई हूँ जो खाने में आम से भी जादा टेस्टी होता है यह यू कहले छोटा पैकेट बड़ा धमागा होता है देखने में तो बहुत छोटा होता है वो लेकिन खा में कट करके अच्छे से भू करके दूप में इसे एक दिन के लिए सुखा लिया था और ताकि इसके अंदर का जो पानी है वो इदम खतम हो जाए अगर इसमें जरा सभी पानी रहेगा तो वो हमारा HR फिल्म लॉंग टाइम के लिए नहीं रह पाएगा और वो खराब हो जा देखें इसके साइड की जो इसकिन है वो पूरी तरह से सॉफ्ट हो गई है इदम तो नहीं सॉफ्ट होती लेकिन हाँ इतना है कि राई आमडा और जो ताजा आमडा काटते हैं वो आमडे में थोड़ा सा फर्क हो जाता है उसके इसकिन में थोड़ा सा नरम पना जाता है ज मिसाले में मैं ऐस यूजवल नमक का सबसे जादा यूज़ करूँगी जो की अचार को लॉंग टाइम के लिए टिकाने के लिए बहुत जरूरी होता है इस वाज़े से मैंने लगबग देख रहे हैं क्वांटिटी में लगबग लिया होगा मैंने 50 ग्राम नमक है हल्दी लगबग 35 ग्राम ली है मैंने मंग्रेल को जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आप इसे पीस करके मंद यूज़ करिएगा इसे आप ऐसे ही खड़ा ही डालिएगा और अच्छे से इसको तवे पे या किसी चीज में रोस्ट कर लीज़ेगा कुछ भी डाल क के रोस्ट नहीं करना है ऐसे सूखा ही आपको इसे बूहना है इसको बूहनने का तरीका यह हिए कि इसकी होलकी सिस्मेल आ लगती है मंग्रेल की तो इसका मतलब है कि वओच्छ से बून गया है लहसुन का पेस्स, इसे बिना पानी डाले मैंने पीसा है, चाहे तो आप इसे सलबटे पे पीच सकते हैं, और चाहे आप तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी पीच सकते हैं, लेकिन ये पूरी तरह से उप्षनल है, अगर आप इसे लाइट महीं करते तो आप इसे ना मिर्श पाउडर, लगबग मैंने 30-40 ग्राम लिया है, क्योंकि मैं बहुत जाज़त तीखा नहीं पसंद करती है, इस वज़े से मैंने इसे थोड़ा कम ही लिया है, आप इसे अपने टेस्ट के कॉर्डिंग बढ़ाया गटा भी सकते हैं, काली शर्सो का पाउडर है, यह लगबग मैंने 50-oft ग्राम काली शर्सो का पाउडर बना करके यूज़ किया है, इसे बुहुन करके नहीं है, ऐसी कच्चा ही पीसा है, और अगर आप पिली वाली सर्सो यूज़ कर रहे हैं, तो पिली वाली sर्सो को आप थोड़ा सा ओंटि धनिया पाउडर इसे अच्छे से भून लिया था धनिया को खड़ा धनिया पहले भून लिया है उसके बाद में उसको टीस लिया है ये लगबग लिया है मैंने 50 ग्राम जीरा, मेथी और जो मसाले वाली मोटी वाली सौफ होती है न उसको, तीनों को एक्वल पार्ट में लिया है और तीनों को ये अच्छे से पहले सुखा भून लिया है उसके बाद में उसका पाउडर बना करके लगबग इस पाउडर की कॉंटिटी में बदा हूं तो ये लगबग मैं 25 ग्राम यूज़ कर रही हूं इसका मतलब है कि आप लगबग 10-10 ग्राम के लगबग में अगर भूनते हैं तो आपका पाउडर लगबग 25 ग्राम या 30 ग्राम के लगबग में तयार हो जाएगा मस्टर्ड ओल लगबग ये 100 ग्राम के लगबग में मैं यूज़ कर रही हूं कच्चा है इसे पकाना नहीं है कच्चा ही यूज़ करेंगे हम मैं लगबग 2 किलो आमड़ा यूज़ कर रही हूं इसी वज़े से मैंने सारे मसालों का जो मैजर्मेंट बताया है वो उसी के साब से बताया है । अगर आपके पास में कम कौन्टिटी में है आमड़ा to आप मसाले फिर उसी के साब से यूज़ करिएगा तो अब हम इसमें सारे मसालों को मिक्स कर लेते हैं इसमें कोई सीक्विंस नहीं है कि आपको हलडी जालना है नमक कर ले डालना है इतना टेस्टी अचार बन करके यह रेटी होता है कि इस अचार को आप चाहे तो रोटी पराठा पूरी या डाल चावल या खिचडी या तहरी या कोई भी सिंपिल या कॉंप्लिकेटेड या किसी भी तरीके के डिश के साथ खाएंगे तो उसका स्वाध यह और बढ़ा देत है इतना यमी रहता है यह कि इसे हर एज ग्रूप के लोग खाना पसंद करते हैं सबसे बड़ी बात की है इसी सीजन में अवलेबल होता है इस वज़े से इस टैम पे इसका अचार बना करके हम घरों में इसको अच्छे से स्टोर कर सकते हैं और फिर साल भर इसके मज़े ले आप चाहें तो किसी चमच का भी यूज कर सकते हैं इसे मिक्स करने के लिए आमड़ा का अचार बन करके अब रेडी हो गया है इसमें सारे इंग्रीडियन्ट अच्छे से मिक्स हो गए है इंग्रीडियन्ट का टेस्ट जाने के लिए आप इसको हाथ पर लेकर के थोड़ा सा टेस्ट कर लीजे हमें इसका टेस्ट थोड़ा सा सॉल्टी ही रखना है आमरा थोड़ा खटा होता है इस वज़े से नमक की वज़े से उसका थोड़ा खटापन कम भी हो चाएगा और नमक की वज़े से हमारा जो अचार है वो काफी जादा जिनता टिक जाता है यानि कि उसे बहुत जादा टाइम के लिए हम स्टोर करके रख सकते हैं तो लीजे अचार बन करके अब रेडी है इसे हम एक काँच की बर्नी में भर करके एक दो दिन के लिए दूप में रखेंगे जिससे कि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए आज मैंने आप लोगों के साथ आमडे के अचार की चटपटी रेसिपी शेयर करी इसी तरीके की चटपटी मज़ेदा रेसिपी जाने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाई टेक केर